हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Neo Wisdom में। आज हम बात करेंगे अभ्यास-2 की। हमने अभ्यास फर्स्ट पढ़ लिया है, ठीक है, और उसके बाद में हम बात कर रहे हैं अभ्यास-2 की। अभ्यास 1 में हमने पढ़ा था जो संकेत लिपि है, अभी हम पढ़ रहे हैं संकेत लिपि में अनुवाद करना, और उस समय हमने सीखा था कि हिंदी से संकेत लिपि में चेंज करना, ठीक है। आज हम बात करेंगे छह तो बिंदु है उस पे, तो संकेत लिपि में अनुवाद करना। तो सबसे पहले लिखा गया है पै। पै की बात करें तो पै आपका ऐसे लिखा जाएगा, हल्का होगा, ठीक है। कै की बात करें तो कै ऐसे लिखा जाएगा, हल्का होगा। स की बात करें तो स दो प्रकार से लिखा जाता है, ऊपर से नीचे की ओर, दोनों प्रकार से, ठीक है, दोनों ही प्रकार ऊपर से नीचे की ओर लिखा जाएगा। न की बात करें तो न होता है सीधा चांद, ठीक है, ये मैंने याद करने का तरीका बताया था आपको। उसके बाद में उल्टा चांद और उसको कट करके बात करते हैं मैं की, तो मैं भी दो प्रकार से लिखा जाएगा, उल्टा चांद और सीधा चांद और बीच से कट करके, ठीक है। र की बात करते हैं तो र ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है। स की बात करते हैं फिर से, तो स ऊपर से नीचे की ओर, यहाँ मैंने बता दिया, ठीक है, दो प्रकार से लिखा जाएगा। है की बात करते हैं तो है भी आपका दो प्रकार से लिखा जाएगा, ऐसे और ऐसे, ठीक है। उसके बाद में सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। लय की बात करते हैं तो लय र का अपोजिट लिखा जाएगा, र ऐसे लिखा जाता है, लय ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। ख की बात करें तो ख हल्का और बीच में से कटा हुआ। ट की बात करें तो ट 90 डिग्री पे आता है, ठीक है, हल्का, ये ट हो गया। ट की बात करें तो द वक्र की तरफ आएगा, ठीक है, ये द हो गया, लेकिन ये गाढ़ा होगा, मोटा होगा, ठीक है। स की बात करें तो स सलगम वाला स और षटकोण वाले स, इसका स्टेनो में वैसे कोई ज़्यादा उपयोग बताया नहीं गया है, लेकिन इसको वाक्य के अनुसार जैसे सलगम लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग देखें तो इसको ऐसे करके बीच से कट कर देंगे, ये घुमाव थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। और इसका आगे हम डिटेल से स सलगम वाले और स षटकोण वाले की आगे देखेंगे। गै की बात करें हैं तो गै 180 डिग्री पे बनता है और ये किस प्रकार का होगा, ये गहरा होगा, ठीक है। मैं की बात करें तो मैं मैंने पहले ही भी बता दिया था, उल्टा चांद, सीधा चांद और बीच से कट करके। न है वो सीधा चांद और उल्टा चांद और बीच से कट करके, ठीक है।
ख की बात करें तो ख है वह हल्का और बीच से कट किया हुआ, तो ये ख बन गया। बात करते हैं हम है की, तो है मैंने वहां भी लिखा था, ठीक है। तो है दो प्रकार से लिखा जाएगा, ऐसे और एक ऐसे, ठीक है। र, र पहले भी आ चुका है। न की बात करें तो न सीधा चांद उल्टा चांद कट करके, मैं है वो न का उल्टा हो जाएगा, उल्टा चांद और सीधा चांद कट करके। क की बात करें तो क आपका हल्का हो जाएगा, यहाँ पर भी क आया था, ठीक है, तो ये हल्का हो जाएगा। तय की बात करें तो तय दो प्रकार से लिखा जा सकता है, ऐसे और ऐसे हल्का लिखा जाएगा। है की बात करें तो है फिर से रिपीट हो गया है, ठीक है, है दो तीन बार आ चुका है, ये देख लेना आप, ठीक है। फिर आगे बात करें हम चौथे पॉइंट में, तो यहाँ पे लिखा हुआ है ये, क्या लिखा हुआ है ये, तो ये ऐसे, ठीक है। र की बात करें तो र फिर से रिपीट हो रहा है ऐसे। मैं की बात करें तो मैं उल्टा चांद और सीधा चांद और कट करके। ल की बात करें तो ल एक ही प्रकार से लिखा जाता है, चाहे इसे ऊपर से नीचे लिखो या चाहे नीचे से ऊपर लिखो, ठीक है। स दो प्रकार से लिखा जाएगा। तय की बात करें तो तय भी दो प्रकार से लिखा जाएगा, दोनों हल्के ही लिखे जाएंगे। ब की बात करें, ठीक है, तो यह कौन से वर्ग में आता है? प वर्ग में। कौन से वर्ग में आता है? प वर्ग में, ठीक है। तो ये कैसा होगा? तो ये गाढ़ा होगा। यहां पर लिखा गया है है, ठीक है, तो ये गहरा और बीच से कट किया हुआ, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं गय की, तो गय आपका आएगा गहरा। उसके बाद में बात करेंगे किसकी? ड़ की, तो ड़ आएगा आपका ऐसे और बीच से कट किया हुआ। उसके बाद में बात करेंगे च की, ठीक है, तो च आपका आएगा ऐसे हल्का, ठीक है, ये ग गाढ़ा होगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिए आप। उसके बाद में बात करेंगे घ की, तो घ आपका क्या होगा? गहरा और बीच से कट किया हुआ। उसके बाद में बात करेंगे जय की, तो जय आपका ऐसे आएगा, ठीक है।
उसके बाद में बात करेंगे झ की तो इसके बाद ही आएगा तो ये गहरा भी आएगा और उसके बाद में बीच से कटा भी हुआ भी आएगा। ठ है वो ट वर्ग में आता है, ठीक है। उसके बाद में ठ को हम लिखेंगे 90 डिग्री और बीच से कट किया हुआ। छह की बात करते हैं तो छह आपका आएगा च वर्ग में। कौन से वर्ग में आएगा? च वर्ग में, ठीक है। तो ये छह हो गया, छह हल्का और बीच से कटा हुआ। मैं उल्टा चाँद और ये सीधा चाँद और बीच से कटा हुआ। भय की बात करें तो भय कौन से वर्ग में आता है बताओ? प वर्ग में, ठीक है। तो ये कैसे आएगा? प आपका हल्का आएगा, फ आपका कटा हुआ आएगा, उसके बाद में ब आपका मोटा आएगा और भ मोटा और बीच से कटा हुआ होगा। उसके बाद में बात करते हैं ये की, तो ये ऐसे लिखा जाएगा, बंद नहीं होगा, ये बंद होते ही है बन जाएगा। इस चीज का ध्यान रखिएगा, ये बंद खुला वाला सिस्टम का याद रखिएगा आप। उसके बाद में रह की बात करते हैं तो रह ऐसे लिखा जाएगा। उसके बाद में ये क्या लिखा हुआ है? ये है अंग। अंग को आप ऐसे लिखेंगे, लेकिन यहाँ से बीच से मोटा होगा ये अंग है, ये बिंदु है ना इस साइड है, तो ये अंग है, अंग आपका बीच से थोड़ा मोटा होगा। ये होता नए तरफ की है लेकिन थोड़ा सा बीच से मोटा क्यों होगा, ठीक है। इस चीज़ का कंफ्यूज थोड़ा सा ध्यान रखेगा कि जैसे कई बार हम लगता है कि ये नए है, इस प्रकार से लिखा गया है, ये नई नहीं है, बीच से थोड़ा सा गाढ़ा होगा ये, इस चीज़ का ध्यान रखेगा। किनारों से थोड़ा सा बारीक होगा और बीच से गाढ़ा होगा, तो ये अंग है। उसके बाद में बात करेंगे हम थ की, तो थ दो प्रकार से लिखा जा सकता है, तय और थ। ये बीच से कटा हुआ थ है। उसके बाद में बात करेंगे थ की, तो ये गाढ़ा और बीच से कटा हुआ। उसके बाद में बात करेंगे फ की, फ है वो प वर्ग में आता है, तो ये हल्का और बीच से कटा हुआ आएगा, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे भय की, तो भय की हमने वहां भी लिखा था, ये रहा, ठीक है, गाढ़ा और बीच से कटा हुआ। ये देखो जो शब्द मैंने कर रखे है, ग है, घ है, ये गाड़ी है, ठीक है। कुछ शब्द जो मैंने लिख रखे हैं ना, ये गाड़ी है, जैसे वहां लिखा हुआ है है, ठीक है, अड़े, ये बीच से यहाँ से मोटा होगा बीच में से, ठीक है। ब की बात करते हैं तो ये प वर्ग में आ गया, ठीक है। तो ये कैसा प वर्ग में आ गया? प वर्ग में गाढ़ा, ठीक है। प वर्ग में कैसा आएगा? गाढ़ा। उसके बाद में बात करेंगे स, तो ये ऐसे लिखा गया। उसके बाद में ढ है, उसके नीचे यहाँ पे बिंदु लगा हुआ है, उस ढ का अलग अर्थ होता है, इसमें इसमें फर्क होगा, ठीक है। उसमें है कि इसमें है के टाइप बनता है बंद और बीच से कटा हुआ, और ये आता है ट वर्ग में, ट वर्ग में, ठीक है, ये वाला ड। तो इसको कैसे लिखेंगे? ट ठ, ठीक है, उसके बाद ड और ढ, तो ये गहरा हो जाएगा और उसको बीच से कट कर देंगे यहाँ से, ठीक है। एक बार फिर से देखते हैं इनको। बात करते थे प की, क की, स की, न की, मैं और र, स और है। कुछ शब्द यहाँ रिपीट हुए हैं, ठीक है। शब्दों को आप समझने के लिए एक बारीक और गहरे में फर्क करना सीखिए आप सबसे पहले, ये बातें जरूरी है। बारीक और गहरे में फर्क करना सीखें। उसके बाद में ध्यान रखें कौन से शब्द ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं, कौन से शब्द नीचे से ऊपर की ओर आ रहे हैं जा रहे हैं, और कौन से शब्द ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं। इन शब्दों का आप ध्यान रखें। इसमें सबसे जरूरी ये दो तीन चीजें होती हैं कि आप शब्दों पर ध्यान रखें आप, ठीक है, और रेखाओं पर ध्यान रखें, कहाँ आपको बारीक बनाना है, कहाँ आपको गाढ़ा बनाना है, इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें। नए और एक है है, नए और मैं में भी आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो इनको भी आप थोड़ा सा ध्यान से देखें, ठीक है, और है को भी ध्यान से देखें आप, है और जो ये है इसको भी आप ध्यान से देखें, ठीक है। शब्द वही है, कुछ शब्द बारीक होंगे, कुछ बीच से कटे हुए होंगे, ठीक है। वो आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से शब्द को बारीक लिखना है, कौन से शब्द को गाढ़ा लिखना है, इन चीज़ों का आपको पता लग जाएगा। आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है इन शब्दों की, तब जाके ये कुछ समझ में आएंगे आपको। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी ही कम है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करो, क्योंकि इनके बाद में हम शब्द बनाना सीखेंगे, इसके बाद में एक टॉपिक एक और होगा, होगा अभ्यास, उसके बाद में हम शब्द बनाने सीख जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ आप देखेंगे कि कैसे किस प्रकार से शब्द बन रहे हैं। शब्द वो हमेशा बनते हैं, वो हमेशा जॉइंट रूप में बनते हैं, ऐसे नहीं कि बीच से कट हो गए। वो उस समय जो चलेगा ना तब आपको हम बता देंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। इनकी आप ज़्यादा से ज़्यादा मैं प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करोगे उतनी ही आपको सफलता मिलेगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।